Dear Students, Today we will study new chapter 9, People who help us, लोग जो हमें help करते हैं, आज हम लोग को यह चप्टर पढ़ने हैं, People who help us, लोग जो हमें help करते हैं, तो बहुत सारे लोग हमारे अगल बगल में होते हैं, चारो तरफ होते हैं, जो हमें help करते हैं, जोसे पोलिसमन, वोस्टमन, लगकाई, पायर मन, टीचर, दॉक्टर यह सबी, इन आवर देलिल लाइफ, वी डबेंड अधेर बेंड और पीपल थैपने डेलि लाइफ में, वी डबेंड आन वी डबेंड आपने ड़ी लाइफ में, वी depend on other people हम लोग दुसरे लोग पर depend रहते हैं निरवर रहते हैं and they in turn depend on us और फिर वे लोग भी हम सभी पर depend रहते हैं वी are dependent on our parents for our day-to-day needs education, etc हम लोग भी अपने parents पर depend depend रहते हैं अपने दीन के जरूरतों को पुड़ा करने के लिए दीन के जरूरतों के लिए this education और भी बहुत सारे कुछ we do help our parents in small small ways हम लोग भी अपने parents का help करते हैं छोटे-छोटे काम करके beyond our homes there are many people who help us in their own ways हमारे घर से दूर बहुत सारे people होते हैं बहुत सारे लोग होते हैं जो हमारे help करते हैं some of these are the policeman, the postman the fireman, the teacher or the doctor ये सब ही लोग होते हैं जो हमारे घर के member नहीं होते हैं जो बाहर के होते हैं हमारे घर से दूर होते हैं, वे लोग हमारी हेल्प करते हैं, let us understand how they help us, चलिए हम लोग समझते हैं, वे लोग कैसे हमारी हेल्प करते हैं, सबसे first में पढ़ना है, the policeman, the policeman maintains law and order, policeman maintain करता है, law and order को, कानून और बेवस्था को, he protects the people from criminals and robbers, policeman हमें मदद करते हैं, लोगों की मदद करते हैं, criminals और robbers से, बदमासों से और डाखुओं से, the policeman helps people to recover their lost property, policeman, लोगों की मदद करते हैं, जब उनका कोई property, कोई संपती, हो जाता है, तो उनको recover करने में, फिर help करते हैं, they help us to keep our localities safe and peaceful, वे हमें ये भी help करते हैं, कि हमारे आसपास के इलाके को safe रखते हैं, और सान्ति पूर्ण रखते हैं, आप picture में देख सकते हैं, कि एक बदमास को जेल के अंदर डाला गया है, और एक बदमास को फिर यहां पकड़ के रखा गया है, उसके आगे पढ़ने हैं, traffic police, the traffic policeman controls the traffic on the roads and helps it to move smoothly, traffic police, traffic को control करता हैं रोड पर, और वो help करता हैं, कि गाड़ी अराम से चले, धीरे धीरे चले, the policeman's job is indeed a tough one, policeman का job, सच में, एक tough job होता है, बहुत ही hard job होता है, at fairs and festivals, he has to control the crowd and maintain law and orders, fairs means mellow में और festivals में, वे control करते हैं crowd को, crowd means भीड, बहुत सारे भीड होते हैं मेले में या festivals में, तो police क्या करते हैं, control करते हैं, and maintain law and order, और law and order को maintain करने का काम करते हैं, इसके आगे हम लोग कल पढ़ेंगे, thank you,